हेलो बच्चों, इस पाठ में हम दो, तीन, चार के पहाड़े सीखेंगे एक दिन बन्नी खर्गोश, किट्टू कंगारू और बबन बंदर जंगल में खो गए अपना रास्ता ढूनते ढूनते वे एक दल्दल के पास पहुँच गए दल्दल में उन्हें इस तरह के कुछ पत्थर नजर आए बन्नी ने पहले दल्दल पार करने की कोशिश की वाउर्णी कोशिश कमारा चल्दल में दो कडम की कूद लगाई और दूसरे पत्थर पर पहुँच गया कर उसने एक और चलांग लगाई और वो कौनで पत्थर पर पहुचा चाहेँ atravry पत्थर पर हर चलांग में दो कलम आगे बढ़ता गया और अंत में बीस्वे पत्थर पर से सीधा दलदल के उस पार पहुँच गया बच्चों, क्या आपको बन्नी की चलांग में कुछ अनोखा नजर आ रहा है? बन्नी की हर चलांग में दो जोड़े जा रहे हैं और हमने पिछले पार्ट में क्या सीखा था? बार बार जोड़ को हम इस तरह गुणा के रूप में भी लिख सकते हैं और इस तरह से एक और अनोखी चीज बन गई क्या आप बूद सकते हैं क्या? ये बन गया दो का पहाड़ा अब बननी को देख किट्टू कंगारू का भी साहस बन गया किट्टू एक चलांग में तीन कदम कूद सकता है पहले उसने एक चलांग लगाई और तीसरे पत्थर पर पहुँच गया अब उसने एक और चलांग लगाई और तीन कदम आगे कौन से पत्थर पर पहुँच गया? छटे पत्थर पर अब तीसरी चलांग लगाकर किट्टू कौन से पत्थर पर पहुँचेगा? नौवे पत्थर पर किट्टू सात्वी चलांग में 21 पत्थर पर पहुँच गया और वहां से फिर आसानी से उतर कर दलदल पार कर गया बच्चों, क्या आप बता सकते हैं कि यदे किट्टू 8, 9, 10 चलांग लगा पाता तो किन पत्थर पर पहुँच था? 24, 27 और तीसवे पत्थर पर और बच्चों, अब हम अगर इसे गुणा के रूप में लिखें तो हमें क्या मिलेगा? बिल्कुल ठीक, तीन का पहाड़ा अब किट्टू और बन्नी ने तो दलदल पार कर ली लेकिन बबन अब भी दलदल की दूसरी ओर पे ही था अचानक दलदल पर रखे पत्थर दलदल में धस गए तभी बबन की नजर दलदल के उपर गई वहां कुछ बेले लटक रही थी बबन ने सोचा कि वो उन बेलों पर लटक कर दलदल पार कर सकता था बबन एक चलांग में चार बेले पार कर सकता है उसने पहली चलांग लगाई और चौती बेल पर लटक गया अब बबन की हर छलांग में चार जोड कर क्या आप चार का पहाड़ा बना सकते हैं? अरे वाह बन गया चार का पहाड़ा और इसी के साथ बेलों पर छलांग लगा लगा कर बबन भी दलदल पार कर गया बननी, किट्टू और बबन अपना रास्ता धूनते धूनते जंगल के बाहर निकल आए बच्चों इस पाठ में हमने दो, तीन और चार के पहाड़े सीखे